Exercise 3.4 class 11 NCERT maths chapter त्रिकोणमितीय फलन का question नंबर टू अभी हम सोल्व करेंगे। question नंबर टू में देखिए आपको सेक एक्स बराबर टू दे रखा है। तो यहाँ पर दोस्तों आपको यह जो समीकरण है इसका मुख्य तथा व्यापक हल ज्ञात करना है। तो पहले समझ लेते हैं कि भला ये मुख्य हल क्या होता है। तो यहाँ पर दोस्तों जो x है इसका वैल्यू जब हम जीरो से टू पाई के बीच लेते हैं तो मुख्य हल कहलाता है, और x का वैल्यू जब हम इस प्रकार से ले लेते हैं तो वो आपका व्यापक हल कहलाता है। तो यहाँ पर दो चीज़ें आपको याद रखनी पड़ेगी या समझनी पड़ेगी। एक तो देखो साइन के लिए व्यापक हल यह होता है, कोस का आपका जनरल सॉल्यूशन यह होता है, टेन का जनरल सॉल्यूशन यह होता है। उसके बाद आपके पास यहाँ पर चार चतुर्थांश है, उसको ऐसे समझेंगे ए एस टी सी। ए का मतलब ऑल यानी फर्स्ट में सभी पॉजिटिव होते हैं, सेकंड में साइन कोसेक, थर्ड में टेन कोट और इसमें कोसेक आपका पॉजिटिव होता है। ओके, अब इस एप्लीकेशन को यहाँ पर हम काम में लेंगे। देखो याद करो आपका जो सेक पाई बाई थ्री होता है वो कितना होता है दोस्तों, आपका टू होता है। यानी टू को क्या लिख सकते हैं हम, सेक पाई बाई थ्री लिख सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पर अब इन चतुर्थांश का जो एप्लीकेशन है उसको हम काम में लेंगे। आपका सेक का यहाँ पर देखो पॉजिटिव वैल्यू है, तो देखो सेक का कौन से चतुर्थांश में वैल्यू पॉजिटिव है, फोर्थ चतुर्थांश में वैल्यू पॉजिटिव है। आपको कोई भी एंगल दिया गया है उसको फोर्थ चतुर्थांश में लेके जाना है तो आप क्या करेंगे, टू पाई माइनस एंगल करेंगे। सेकंड में लाना है तो पाई माइनस एंगल करेंगे। ये कहाँ से लेके आना है ध्यान रखना, ये भी आपको समझ आना चाहिए। आपका यहाँ पर फास्ट फास्ट में थीटा है तो इसमें पाई माइनस थीटा हो जाएगा, इसमें टू पाई माइनस थीटा हो जाएगा। ये किसमें है आपका दोस्तों, फास्ट में है। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, sec two pi minus pi by three लिख सकते हैं। और ये हम किस में पहुंच गए, अपना फोर्थ में। फोर्थ में आपका सेक क्या होता है दोस्तों, पॉजिटिव होता है, बराबर कितना आएगा, टू आएगा। तो यहाँ पर इसके मुख्य हल क्या बन गए, मुख्य हल बन गए दोस्तों एक आपका पाई बाई थ्री, और इसको सोल्व करेंगे तो ये कितना आएगा, six pi minus pi by three यानी फाइव पाई बाई थ्री आएगा। ये आ गया मुख्य हल। अब बात करनी है इसके व्यापक हल के। तो व्यापक हल में देखिए हम इसको क्या करते हैं, कोस के फॉर्म में लिख सकते हैं। तो यहाँ पर हम ऐसा करते हैं, देखो व्यापक हल के लिए आपका दोस्तों जो सेक एक्स है वो क्या होता है, वन बाई कोस एक्स होता है, ठीक है। तो यहाँ पर हम क्या लिख सकते हैं, कोस एक्स बराबर यहाँ बराबर कोस अंत कर दो, कोस आपका पाई बाई थ्री और कोस का, कोस एक्स का व्यापक हल आपका क्या होता है दोस्तों, x बराबर two n pi plus minus y, y यहाँ पर कितना है आपका पाई बाई थ्री है। ओके, अर्थात सेक एक्स बराबर टू का व्यापक हल क्या होगा, यही होगा जो कि किसका है आपका कोस का, क्योंकि यहाँ पे कोस और सेक क्या है एक दूसरे के साथ व्युत्क्रमानुपाती संबंध से रिलेटेड है, यानी एक दूसरे के साथ संबंधित है। तो यहाँ पर two n pi plus minus pi by three है। या ऐसा समझ लीजिए कि आपको जब कोट का निकालना होगा तो उसको टेन के फॉर्म में लिख के निकाल लेंगे, साइन का निकालना होगा, या ऐसे समझ लीजिए कि सेक और कोस का व्यापक हल सेम होता है, टेन कोट का व्यापक हल सेम, साइन कोसेक का व्यापक हल सेम। ओके, तो ये आपका question सोल्व हो गया। धन्यवाद, अगले video में फिर मिलते हैं।